इंटल के नियूज यॉन ओप दिखने वाले हैं 144 को जो आते हैं 250 वोट्स की TDP के साथ यानि कि ओनली 2 वोट्स पर को रहिटाइस बोर PCIe Gen 5 लेंज यानि कि आप इसली मेमरी को एड़ का सकते हैं या पर हमें ओन बोर्ट एक्सलरेशन और काफी कुछ ऐसे एक्साइटिंग फीचर से को मिल जाते हैं इंटल के नियूज सीरा फॉरेस्ट आलसो लोन एज इंटल जियॉन 6 या फिर 6700E सिरीज में इंटल के नियू सीरीज कम्प्लेटली रीडिफाइन करने वाली है सर्वर्स की दुनिया को इंटल के इस नियू लाइडप में हम टूटल 7SQ को देखने वाले हैं जिसमें हमें DDR5M का सपोर देने को मिल जाएगा सारे साथ इसकी जो फिक्वेंसी है वो वैरी करने वाली है 2.6 GHz से लेकर 3.2 GHz तग इसे के जाथ हमें 64 कोर्स से लेकर 144 कोर्स के मल्टिपल वेरिस देहने को मिलने वाले है अब इंटल ऐसे क्लीम किया है कि उनकी इस निव सीरीज में हम 2.6X का इंप्रूव्मेंट डिख सकते हैं परफॉमेंस पर वाट में और 4.2X का इंप्रूव्मेंट डिख सकते हैं इसकी परफॉमेंस में अगर इसे कंपेर करा जाए इसके प्रीवेस 2nd Gen Xeons के साथ अब इंटल की ये निव सीरा 4S जियों सीरीज और रिली लॉच हो चुकी है बट जल्दी हम इंटल की 69 सीरीज कोड नेम ग्रेनाइट ट्रेपिट्स के सर्वर गेड एसक्यूस को भी देखने वाले हैं और वो सब दी नेक्स चेर दक हम इसको लॉच होता हो देख पाएंगे जिसमें ऐसा बोला जा रहा है कि हम 288 P कोर्स के मोडल को भी देख सकते हैं बट हेज, do you guys know?